की गठिया 200 प्रकार से अधिक प्रकार की होती है। सब आम रूप से पाए जाने गठिया को हम औषधते हैं। शोध या रूमेटॉइड आर्थराइटिस आती है। Osteoarthritis उम्र के साथ होती है और उंगलियाँ, घुटने और कूल्हों को प्रभावित करती है। रूमेटॉइड गठिया एक ऑटोइम्यून विकार है जो प्रभावित करता है। ये अलग तरह के गठिया हैं, एसएलई या systemic lupus erythematosus, ankylosing spondylitis, gout या यूरिक एसिड से और जुवेनाइल गठिया जो बच्चों में होती है। अब हम जानेंगे Osteoarthritis क्या होती है, जो कॉमनली घुटनों को प्रभावित करती है। घुटनों का दर्द आपने देखा होगा कि जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है, हम पचास साल के जब हो जाते हैं तो घुटनों का दर्द आम हो जाता है। तो ये इसको हम Osteoarthritis कहते हैं। और इसमें घुटने दर्द और पीठ का दर्द आम होता है। तो पहले जानेंगे कि नॉर्मल जॉइंट कैसा होता है। ये आप हमारे घुटने का जोड़ है, ये ऊपर की हड्डी, ये आपके नीचे की हड्डी। अब आप ये जो सफेद रंग का देख रहे हैं इसको हम कहते हैं कार्टिलेज। कार्टिलेज एक कुशन की तरह होता है, ये दोनों हड्डियों को ये घिसने से बचाता है, दोनों हड्डियों को में घर्षण ना हो इसलिए ये कुशन की तरह होता है। यहाँ पर ये ये झिल्लियाँ के अंदर फ्लूइड भरा होता है जिसको हम साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। ये बैग, ये ये जो साइनोवियल फ्लूइड है ये एक मोबिल ऑयल की तरह होता है, का काम करता है इसमें। लेकिन उम्र के साथ क्या होता है, कार्टिलेज है, ये जो कुशन है ये घिस जाता है। ये घिसने की वजह से ये दोनों हड्डियाँ जो होती हैं ये पास पास आ जाती हैं और एक दूसरे से टकराने लगती हैं। जब ये एक दूसरे से टकराती हैं तब और सोजिश शुरू हो जाती है। तो जैसे मैं कॉमन एग्जांपल देता हूँ कि जैसे गाड़ी का टायर है, जैसे वो टाइम के साथ घिसने लग जाता है, वैसे ही ये जो कुशन जो बने हुए हैं ये भी उम्र के साथ घिसते हैं। जैसे हमारे बाल सफेद हो जाते हैं, झुर्रियाँ पड़ जाती हैं, वैसे ये कुशन भी घिसने के लिए बने होते हैं और ये घिस जाते हैं। कुछ लोगों में ये ज्यादा जल्दी होते हैं या कुछ तेजी के साथ होते हैं, और कुछ लोगों में ये धीरे होते हैं। जैसे आप इस जोड़ में देखेंगे, ये नॉर्मल हमारे कूल्हे की हड्डी है, देखिए कितनी स्मूथ है, ये देखो कितनी स्मूथ है ये, और इसमें जब बिल्कुल स्मूथ है हो जाती है। ये देखिए ये हड्डी कितनी खराब हो गई है यहाँ पर, ये कार्टिलेज बिल्कुल घिस चुका है और कितना रफ हो गया है।
तो Osteoarthritis में दर्द, जोड़ों में कठोरता, झनझनी या इस तरह की सेंसेशन होना कॉमन है। इसमें घर्षण की आवाज़ आती है जब हम घुटने को मोड़ते हैं, जो क्रैकलिंग साउंड कहते हैं हम। थोड़ी बहुत सोजिश आ सकती है जोड़ों के अंदर। और कॉमनली इसमें कूल्हे, घुटने, हड्डियों की ओवरग्रोथ हो जाती है, जो हमें लगता है कि हड्डियाँ हमारी बढ़ गई हैं। जैसे घुटनों में आप अगर आप हाथ लगाएँगे तो आपको लगेगा कि आपके घुटने की हड्डी में चोंच जैसी निकल गई है, तो इसको हम स्पर्स कहते हैं। ये हमारी हमारा मूवमेंट ऐसे होती है, जोड़ की मूवमेंट, क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे हैं कुशन है ये, और ये झिल्ली बनी हुई है जिसको हम सैनुअल मेम्ब्रेन कहते हैं। हमारा आमतौर पर जोड़ इतना ज्यादा स्मूथ होता है, ठीक है। तो अब होता क्या है आर्थराइटिस के अंदर, जितने भी जोड़ हैं वो घिसने लग जाते हैं। इसके अंदर की जो कुशन है ये घिस जाता है, तो कुशन घिसने की वजह से जोड़ों में दर्द शुरू हो जाता है यहाँ पर, और सूजन, सूजन भी आ सकती है। अब हम आगे जाके देखते हैं इस वीडियो में। तो ये आमतौर पर ये कूल्हे की हड्डी, घुटने और कमर को प्रभावित करता है, जिसको हम स्पॉन्डिलोसिस या सर्वाइकल कहते हैं। सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस अलग बीमारी नहीं है, वो भी Osteoarthritis ही है। जो हमारे डिस्क होती है वो घिस जाती है, इसमें डिस्क की बीमारी हो जाती है। लोग कहते हैं कि डिस्क ये हो गई है, वो हो गई है, तो जैसे डिस्क घिस जाती है। इसकी वजह होती है ओवरवेट होना, जिनका वजन ज्यादा होता है, या किसी को कभी चोट लगी हो पुरानी जिसमें कहीं पे कोई डैमेज आ गया हो, या कहीं कहीं पे बार बार वहां पे इंजरी हो रही हो किसी वजह से, जैसे एथलीट्स में बहुत कॉमन होता है ये, या फिर आपकी बोन पूरी तरीके से प्रॉपर तरीके से अलाइन नहीं है, उसके बीच में टेढ़ी मेढ़ी है, तो ऐसे में वहां पे घर्षण शुरू हो जाती है और ये जो आपका आर्टिकुलर कार्टिलेज है ये घिसना शुरू हो जाता है। ये देखिए कितना खराब हो गया उम्र के साथ ही, कितना रफ हो गया, हड्डी से हड्डी टकराएगी और इसमें दर्द शुरू हो जाएगा। यहाँ पे बोन, यहाँ पे बोन स्पर्स निकल आएंगे, बोन की चोंचे, चोंचे निकल आएंगी। अल्टीमेटली जाकर इसमें फिर घर्षण शुरू हो जाती है, दर्द शुरू हो जाता है और डैमेज आ जाता है। दे सकते हैं दर्द को कम करने के लिए। इसके अलावा आपको आइस पैक से इसमें, आप इसमें सिकाई कर सकते हैं, आइस पैक लगा के। जो जोड़ में ज़्यादा दर्द है उसको रेस्ट देना ज़रूरी है, जिससे कि उसमें हीलिंग हो जाए। वेट कम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि घुटनों पे चार गुना ज़्यादा वजन बढ़ता है। अगर आपका वजन पचास किलो है तो आपके घुटने पे दो सौ किलो वजन आता है। फिजियोथेरेपी इसमें काफ़ी काम आती है, एक्सरसाइजेस, क्वाड्रिसेप्स एक्सरसाइजेज इसमें बहुत ज़्यादा कॉमन है, जो अपने पेशेंट्स को मैं सिखाता हूँ हमेशा। तो आपको एक्सरसाइजेस करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा जैसे कि आप स्विमिंग कर सकते हैं, साइकिलिंग कर सकते हैं, जिसपे घुटनों के ऊपर लोड ना, ना पड़े। इसके अलावा आपको जो टॉयलेट होती है वो वेस्टर्न वाली यूज़ करनी है, इंडियन वाली यूज़ नहीं करनी जिसमें आपको बैठना होता है। चौकड़ी आलती पालती लगा के ना बैठें, जिससे कि घुटने आपके ज़्यादा घिसते हैं।
और कई बार जब घुटने में ज़्यादा प्रॉब्लम होती है तो ब्रेस या नी कैप इसमें लगाई जाती है। कई बार इसमें हम एक इंजेक्शन लगाते हैं हाइलुरोनिक एसिड का। हाइलुरोनिक एसिड एक ग्रीस जैसा इंजेक्शन होता है। हाइलुरोनिक एसिड कार्टिलेज का एक नॉर्मल केमिकल है। अगर हम इसको इंजेक्ट करते हैं तो कई बार इससे थोड़ा लुब्रिकेशन होता है और जोड़ में थोड़ी सी फ्रिक्शन कम हो जाती है। हालाँकि इसका असर लंबे टाइम तक नहीं रहता, चार से छह महीने के अंदर इसका असर खत्म हो जाता है और बार बार हमें इंजेक्शन लगाना पड़ता है। फिर सर्जरीज में कई बार जॉइंट रीसर्फेसिंग सर्जरी करते हैं, जिसमें कि ये जो घिसी हुई चीजें आप देख रहे हैं, ये जो चोंच निकली है हड्डियों की, ये कार्टिलेज की, इसको जो ऑर्थोपेडिक सर्जन्स होते हैं वो इसको लेप्रो इसको आर्थ्रोस्कोपी से वो साफ कर देते हैं। यहाँ पे जो चोंच ये इस तरह से साफ कर देते हैं तो दर्द में दर्द कम हो जाता है इसमें। अगर आपकी बोन टेढ़ी है, आपकी ये बोन ऐसी जा रही है, ये बोन ऐसी जा रही है, तो इसको सीधा करने के लिए ऑस्टियोटोमी जैसा ऑपरेशन किया जाता है, जिससे कि आगे जाके कार्टिलेज खराब ना हो जाए। अल्टीमेटली जो लास्ट चीज है वो होता है इसका ऑपरेशन, घुटना रिप्लेसमेंट का ऑपरेशन, जिसमें कि सारा घुटना जो पूरा खराब हो चुका है इसको चेंज करके आर्टिफिशियल घुटना लगा देते हैं। ये आज की डेट में बहुत ही सक्सेसफुल ऑपरेशन है और इससे दर्द और जोड़ों की सूजन बिल्कुल ठीक हो जाती है। अब इस वीडियो में हम इसको थोड़ा सा और समझेंगे। ये आपका बिल्कुल, ये आपका बिल्कुल नॉर्मल जॉइंट है आपका, ये ये इस तरीके से ग्लाइड करता है, देखिए कितना स्मूथली ग्लाइड कर रहा है। लेकिन जब इसमें Osteoarthritis हो जाता है तब आपका जोड़ का जो कार्टिलेज है वो इस तरीके से घिस जाता है और अंदर की बोन दिखाई देने लग जाती है। या इतना, ये देखिए आपका जॉइंट इतना स्मूथ है और Osteoarthritis में ये सारा आपका कार्टिलेज और मेनिस्कस जो है आपका ये घिस गया है और खराब हो गया। ये, ये आपका नॉर्मल जोड़ है, ये आपके कुशन्स हैं जो आपके जोड़ को स्मूथली चलने देते हैं। अगर ये घिस जाए, ये खराब हो जाए तो मतलब आपको Osteoarthritis हो चुकी है। तो रिस्क फैक्टर क्या है Osteoarthritis के? बढ़ती उम्र, जैसे उम्र बढ़ती है वैसे ही मैंने बताया कि कार्टिलेज घिसता है। ये औरतों में ज़्यादा कॉमनली पाया जाता है, में पाया जाता है। मोटापा, जितना वजन घुटने पे पड़ेगा उतना जल्दी वो घिसेगा। अगर आप घुटनों के ऊपर, जैसे मैंने आपको बताया कि चार गुना ज्यादा वजन होता है बॉडी वेट से, मांसपेशियों में किसी तरीके से कमजोरी आई है तो आपके जोड़ के ऊपर गलत वजन पड़ेगा और वो कमजोर, और आपका घुटना कमजोर हो जाएगा और घिसने लग जाएगा। पूर्व पोषण की कमी या विटामिन डी की कमी, इससे भी Osteoarthritis जल्दी डैमेज होती है। अब हम Osteoarthritis का पता कैसे लगाते हैं? सबसे पहले तो क्लिनिकल एग्जामिनेशन, जो डॉक्टर है वो आपसे आपको देखेगा, आपकी जाँच करेगा, आपके घुटने को देखेगा कितनी सोजिश है, कहाँ कहाँ पे दर्द है, ठीक है। उसके बाद कुछ blood test, routine blood test करा के देखा जाता है कि आ, कोई और वजह तो नहीं है जिससे कि जोड़ आपके खराब हो रहे हैं, या आपके लीवर किडनी ब्लड कैसा है, आप दवाइयाँ आपको हमें कौन कौन सी आप, आपको दवाई हम दे सकते हैं। अगर आपको किडनी की प्रॉब्लम है तो पेन किलर्स हम आपको बिल्कुल नहीं देंगे। तो इस तरीके से हमें जनरल टेस्ट करने होते हैं इलाज शुरू करने से पहले। एक्सरेज करके घुटने को देखा जाता है कि घुटने के अंदर डैमेज कितना है। कई बार एमआरआई कराने की ज़रूरत पड़ सकती है जब हमें शक हो कि आ, कोई और बीमारी हो सकती है या कोई वहाँ पर कोई लिगामेंट टीयर तो नहीं है। कई बार जॉइंट एस्पिरेट करके क्रिस्टल्स के लिए देखना होता है, जैसे गाउट हो गया या सीपीपीडी क्रिस्टल हो गए, कभी कभी ये भी देखने पड़ते हैं। ये एक्सरे देखिए, ये है नॉर्मल आदमी का एक्सरे। ये आप गैप देख रहे हैं, ये नॉर्मल इतना गैप होना चाहिए। यहाँ पे कितना स्मूथ है, बोन कितनी स्मूथ है यहाँ पर। जब Osteoarthritis हो जाती है तब ये देखो, ये यहाँ पे इतना सारा गैप है, यहाँ पे गैप खत्म हो गया, बोन इतनी नजदीक आ गई है। यहाँ पे जो कुशन होता है वो कुशन खत्म हो गया है, बोन से बोन नजदीक आ गई और ये बोन से बोन टकरा रही है, जिसकी वजह से आपको दर्द हो रहा है। अभी आप देखो कितना स्मूथ है जॉइंट ये, और यहाँ पे कितना रफ हो गया है ये, यहाँ पे हड्डी की चोंच निकल गई है। तो एक्सरे करके हमें पता लग जाता है कि Osteoarthritis कौन सी स्टेज की है आपकी और उसका इलाज हमें किस तरीके से करना है, दवाइयों से करना है या ऑपरेशन से करना है। तो अब हम इसको कैसे मैनेज करते हैं? इसमें नियमित रूप से व्यायाम करते रहना चाहिए, वजन घटाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, हीट एंड कोल्ड थेरेपी करके आप पेन कम कर सकते हैं, कई बार पेसिंग करके करना पड़ता है, और कई बार सहायक उपकरणों का हमें उपयोग करना होता है, जैसे कि ब्रेस में ब्रेस या फिर नी कैप, कभी-कभी इनका भी इस्तेमाल हमें करना पड़ सकता है। और दवाइयों में हम जैसे में पैरासीटामोल कॉमनली यूज़ करनी चाहिए क्योंकि उसके ज़्यादा साइड इफेक्ट नहीं होते हैं। ज़्यादा सोजिश है, ज़्यादा दर्द है तो नॉर्मल पेन किलर्स का इस्तेमाल किया जा सकता है। कई बार स्ट्रॉन्ग पेन किलर्स जैसे ट्रामाडोल का भी आ, हम इस्तेमाल करना पड़ता है इस, इसमें। ज़्यादा सोजिश होती है तो हम स्टेरॉइड के इंजेक्शन भी घुटने के अंदर लगाते हैं, जिससे कि घुटने घुटने का दर्द और सोजिश कम हो जाए। कई बार इसमें जेल बहुत इंपॉर्टेंट है, घुटने को जेल लगाना, जिससे कि पेन कम हो जाए। जो घुटने का जेल होता है वो घुटने को अंदर से ठीक नहीं कर सकता। जैसे भी आपने क्रीम्स और तेल देखे हैं जो मार्केट में और न्यूज़ चैनल में इतने दिखाए जाते हैं, वो घुटने को ठीक नहीं करते हैं, लेकिन वो ऊपर ऊपर से दर्द को कम कर देते हैं। तो वो भी बहुत एसेंशियल है कि जिसको घुटने की पुरानी बीमारी हो या Osteoarthritis कहीं और का हो, गर्दन का दर्द हो, कमर का दर्द हो, वो इन जेल्स का या इन तेल का इस्तेमाल करे जिससे कि उनका दर्द कम हो जाए और उनको ओरल टैबलेट्स वगैरह लेने की जरूरत कम पड़े।
इसके अलावा कई बार हम इसमें दूसरी दवाइयाँ देते हैं, जैसे डायसरिन। डायसरिन का भी इससे इसमें इस्तेमाल हम कर सकते हैं। बाकी जो दवाइयाँ होती हैं या ग्लूकोसामाइन या कॉन्ड्राइटिन, इनका कोई खास रोल नहीं होता Osteoarthritis में, लेकिन डायसरिन का रोल इसमें ज़रूर होता है। जब इन सब चीज़ों से फ़र्क ना पड़ रहा हो, जब हमने सब कुछ करके देख लिया और आर्थराइटिस बहुत एडवांस हो गई हो, तब फिर हमें सर्जरी के बारे में फैसला लेना पड़ता है। सर्जरी में जैसे मैंने आपको बताया कि री, रीसरफेसिंग सर्जरी कर सकते हैं या या हड्डी का कोई टुकड़ा जो खराब हो चुका है उसको काट देते हैं, या फिर हिप रिप्लेसमेंट या नी रिप्लेसमेंट जिसमें कि सारा का सारा जोड़ चेंज कर दिया जाता है।